हेलो एवरीवन, सभी को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। फाइनली बात करेंगे दोस्तों एक और भर्ती के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता होगा दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर हर रोज़ स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर इंडियन आर्मी की जो भी भर्तियां निकलती है, सबसे पहले और सबसे फास्टली इन्फॉर्मेशन मिल जाती है दोस्तों। तो बात करेंगे दोस्तों खुफिया विभाग में एक और भर्ती निकल के आई दोस्तों 2023 की। जी हाँ दोस्तों, खुफिया विभाग या फिर आई बी आई बी बोल सकते हो, intelligent bureau department बोल सकते हैं। ओके, जो कि पोस्टें जो निकल के आई दोस्तों एमटीएस की निकल के है दोस्तों, एसए की निकल के है, एमटी ड्राइवर की निकल के है दोस्तों। जो टोटल जो पोस्टें निकल के हैं 677 पदों पे रिक्रूटमेंट निकल के आई है। ऑल इंडिया वैकेंसी रहने वाले दोस्तों, मेल एंड फीमेल दोनों के दोनों कैंडिडेट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं। बात करेंगे इसमें क्वालिफिकेशन के बारे में। क्वालिफिकेशन इसमें सिर्फ 10वीं पास स्टूडेंट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं। और लास्ट डेट जो रखी गई है 13 नवंबर 2023 इसकी लास्ट डेट रखी गई है। किस प्रकार से आपको फॉर्म अप्लाई करना है, कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है दोस्तों, क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने पड़ेंगे, क्या लास्ट डेट रहने वाले, क्या फीस रहने वाले, क्या सिलेबस रहने वाला है, कहाँ से आपको अप्लाई करना है, तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो अंत तक देखते रहिएगा दोस्तों। चैनल पे पहली बार विजिट करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, ताकि मेरा भी मोटिवेट बना रहे। हर रोज़ हमारे चैनल पर वीडियो आती रहती है। देखिए दोस्तों, IB intelligent bureau की तरफ से ये जो वैकेंसी निकाली गई है दोस्तों, गवर्नमेंट वैकेंसी रहने वाली है, परमानेंट वैकेंसी रहने वाली है, यानी कि 60 साल तक की आपकी जो ये जॉब है वो रहने वाली है। ऑल इंडिया इस भर्ती में कैंडिडेट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं। बात कर लेते हैं इस भर्ती के बारे में। खुफिया विभाग की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों खुफिया विभाग की ये जो भर्ती निकाली गई है दोस्तों, इस भर्ती में बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे जो वैकेंसीज हैं खुफिया विभाग की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है दोस्तों। पोस्ट नेम, जी हाँ दोस्तों, पोस्ट का नाम बता दूं, सिक्योरिटी असिस्टेंट की पोस्ट निकल के है, मोटर ट्रांसपोर्ट ड्राइवर की वैकेंसी निकल के है, उसके बाद एमटीएस, जी हाँ दोस्तों एमटीएस पोस्ट निकल के है, मल्टी टास्किंग स्टाफ के पदों पे रिक्रूटमेंट निकल के आई है। नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करेंगे 677 पोस्टों पे ये वैकेंसी निकल के आई है guys. Okay, all over India से कैंडिडेट है अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी राज्य किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो। ओके, उसके बाद बात करेंगे दोस्तों जो टोटल जो वैकेंसी निकल के है दोस्तों 677 वैकेंसी निकल गई है। सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी निकल के है एमटीएस पोस्ट में निकल के है, जो कि 315 वैकेंसी निकल के हैं। ओके, बाकी जो सिक्योरिटी असिस्टेंट और ड्राइवर मोटर ट्रांसपोर्ट की जो तीन सौ बैसठ वैकेंसी निकल गई है दोस्तों। ओके, उसके बाद नीचे चलते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है प्यारे दोस्तों, एप्लीकेशन फॉर्म जो स्टार्ट होने वाला है, इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे देख सकते हो गाइस, 14 अक्टूबर से ऑनलाइन तरीके से आप सभी को इसका फॉर्म है वो फिल करना पड़ेगा।
चौदह अक्टूबर से इस भर्ती का आप सभी को फॉर्म है वो फिल करना पड़ेगा गाइज, यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद लास्ट डेट की हम बात करेंगे, तेरह नवंबर 2023 इस भर्ती की लास्ट डेट रखी गई है। बेसिक पे सैलरी यहाँ पे देख सकते हो, सिक्योरिटी असिस्टेंट और मोटर ट्रांसपोर्ट ड्राइवर की यहाँ पे इक्कीस सात सौ इसका बेसिक पे स्टार्ट हो रहा है और एमटीएस की अठारह हज़ार से लेके छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये इसका बेसिक पे रखा गया है। बात करेंगे इसकी क्वालिफिकेशन की, दसवीं पास स्टूडेंट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद एज की बात करेंगे, अट्ठारह से लेके बीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। बात करेंगे यहाँ पे फ़ीस के बारे में, एप्लीकेशन फ़ीस जनरल ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये फ़ीस देना पड़ेगा। अगर आप एस सी एस टी है तो पचास रुपये पे करना पड़ेगा गाइस। उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस आप सभी का रिटर्न एग्जाम होगा एंड इंटरव्यू होगा। अगर आप ड्राइवर में हैं तो सबसे पहले आपका एग्जाम होगा, फिर आपका ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, ड्राइवरी टेस्ट का। ऑनलाइन तरीके से आपको फॉर्म में फिल करना पड़ेगा। Job location all over India में कहीं पे भी आपको पोस्टिंग दे दी जाएगी, ठीक है। यहाँ पे इसकी वेबसाइट दी गई दोस्तों, जैसे कि मैं इसका नोटिफिकेशन भी आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। अगर आपको भी ये नोटिफिकेशन चाहिए तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो आप डाउनलोड कर सकते हो। और अप्लाई डेट का भी लिंक मैंने दे दिया है, वेबसाइट का भी लिंक दे दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पर हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, A K defence academy Telegram group है, वहाँ पर आप ज्वाइन कीजिएगा, पीडीएफ वगैरह आपको मिल जाएगी। यहाँ पे इसका जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में पब्लिकेशन हो चुका है दोस्तों, ठीक है। IB recruitment 2023 का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है एम्प्लॉयमेंट नोटिस में, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे स्टेट वाइज वैकेंसीज है वो आप अपनी देख लेना। अहमदाबाद की वैकेंसी देख सकते हो, अमृतसर की कहाँ कहाँ पे वैकेंसी है, बेंगलोर की वैकेंसी, भोपाल की वैकेंसी और किस किस कैटेगरी में कितनी कितनी वैकेंसी निकल के आई है, यहाँ पे आप सभी देख सकते हो दोस्तों। सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी रहने वाली है, ओके। तो इसकी जो वैकेंसीज है, वैकेंसीज का पूरा का पूरा जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में अपलोड कर दूंगा ए के DEFANCE ACADEMY में, तो आप वो ज्वाइन करके वहां से देख सकते हैं गाइज, ठीक है। ले वगैरह। अब बात करेंगे यहाँ पे नीचे पे लेवल वगैरह देख सकते हो दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे वेबसाइट दी गई है, इस वेबसाइट पे भी आप विजिट कर सकते हो। वेबसाइट पे विजिट करके इसका एप्लीकेशन फॉर्म, ये जो पीडीएफ वगैरह है वो आप डाउनलोड कर सकते हो। नोटिफिकेशन ऑनलाइन यहाँ पे अप्लाई करना है दोस्तों, ठीक है। एज के बारे में मैं आपको बता दूं, अगर आप ड्राइवर के लिए अप्लाई कर रहे हो, आपके पास एल एम वी लाइसेंस है, एल एम वी लाइसेंस है किसी भी गवर्नमेंट अथॉरिटी का, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। और experience for driving motor one year driving licence होना चाहिए, ठीक है, तभी आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है, इसमें एच एम वी नहीं मांगा, सिर्फ एल एम वी मांगा है, एल एम वी, ठीक है, प्लस में वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है। और आपकी जो एज मांगी गई है प्यारे दोस्तों वो सत्ताईस साल तक आप अप्लाई कर सकते हैं, सत्ताईस प्लस एस सी एस टी को पाँच साल की छूट है। ड्राइवर के लिए और असिस्टेंट सिक्योरिटी असिस्टेंट की बात कर रहा हूँ मैं। अगर आप एमटीएस के लिए अप्लाई कर रहे हो तो जनरल कैटेगरी की एज अठारह से लेके पच्चीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं गाइज। ओके, तो इसका जो नोटिफिकेशन है वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हो। अगर आपके पास ड्राइवर का एक्सपीरियंस नहीं है तो व्हाट्सएप पे मैसेज करके आप वो परचेज कर सकते हो या फिर मैसेज करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। ओके गाइज, यहाँ पे इसका जो फुल नोटिफिकेशन आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हो। और इसके बाद यहाँ पे पेपर भी होने वाला है। पेपर जैसे कि यहाँ पे मान के चलते हैं, फर्स्ट आपका पेपर होगा, ऑनलाइन तरीके से पेपर कंडक्ट करवाया जाएगा दोस्तों। फिर आपका जैसे कि ड्राइवर है तो आपका ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, चालीस परसेंट आपका ट्रेड टेस्ट निर्भर करता है। ओके, और डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा और इंग्लिश लैंग्वेज में होगा वो आपका, ठीक है। पचास नंबर का होने वाला, पचास ही क्वेश्चन आने वाले हैं, पचास नंबर का पैराग्राफ होगा और एक घंटे का आपको टाइम मिलने वाला है दोस्तों, ठीक है। ये भी आपको कंप्लीट करना है। इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म की मैंने आपको डेट बताई दी है, जाके आप इसका एप्लीकेशन फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। जल्दी से जाके अप्लाई कर लेना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, आपके भाई को सपोर्ट जरूर कर देना, लाइक कर देना वीडियो को। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, लव you guys.